आज का ये एपिसोड क्राइम पेट्रोल के पंद्रह एपिसोड्स की स्पेशल सीरीज में से एक है। ये सीरीज कुछ ऐसे चुनिंदा गुनाहों की कड़ी है जो देश भर में घटित कई शॉकिंग क्राइम स्टोरीज को कवर करेगी। और आज का ये केस एक परिवार की बेहद ही दर्दनाक कहानी है।
ये देखो, ये मेरे बच्चे हैं,
अच्छा सबसे ज़्यादा प्यार किसको करते हो?
दोनों को।
नहीं, एक को चुनना पड़ेगा ना मारने के लिए।
क्या बकवास कर रहा है?
नहीं प्लीज़ प्लीज़।
डॉक्टर साहब मेरी माँ कैसी है?
Operation was successful, she is out of danger.
Thank you doctor साहब। आप मेरे लिए भगवान हैं।
ये तो मेरा फर्ज है। You take care.
Thank you.
Doctor Jaideep, आपके टेबल पे मेंटल पेशेंट की रिपोर्ट।
Hmm,
आजकल कोई नई प्रैक्टिस शुरू कर दी है क्या?
It's none of your business. और मेरा मजाक का बिल्कुल मूड नहीं है। Anything else?
Yes sir. Sir, faculty ने मुझे आपको इन्फॉर्म करने के लिए बोला है कि आपको कल ही दिल्ली निकलना पड़ेगा एक पॉलिटिशियन की सर्जरी के लिए।
सर्जरी मुझे करनी है या फैकल्टी को? मैंने बोला था कि डेट मेरी अवेलेबिलिटी पे फिक्स होगी।
यस सर, बट वो एक पॉलिटिशियन है।
सो व्हाट? ऐसी कोई इमरजेंसी नहीं है उस सर्जरी में, परसों भी हो सकती है, लेकिन कल का दिन मेरी बेटी के लिए बहुत क्रूशियल है।
आपकी बेटी? Sir, is everything all right with her?
Bye. सुधरेगा नहीं ना तू? क्यों पीछे पड़ा है?
फोन क्यों नहीं उठा रही तू मेरा?
देख, मेरा पीछा करना छोड़ दे वरना।
वरना क्या करेगी? क्या करेगी बोलना?
रुक तू, अभी पुलिस को फोन कर।
अरे तेरी पुलिस की ऐसी की तैसी। हाँ? मैं अगर अपने पे उतरा ना तो कहीं का नहीं छोड़ूँगा तुझे, समझी ना?
आरोही, आरोही, कौन है ये लड़के?
पापा,
ए, रुक रुक, तू तू ठीक है ना? हाँ? चल गाड़ी में बैठ। कौन है ये लड़के?
पापा जब भी मैं कोचिंग से निकलती हूँ ना तो ये लड़के रोज छेड़ते हैं मुझे।
तो बेटा तुमने मुझे पहले बताया क्यों नहीं?
मैं डर गई थी।
ऐसी बातों को लाइटली नहीं लेते। तुम्हें मुझसे शेयर करना चाहिए था। अच्छा अब अब परेशान मत हो। देख लूँगा मैं इनको।
नील कैसे है?
ठीक हूँ मासी आप कैसे हो?
अच्छी हूँ।
नानू आज आप मेरे लिए क्या लाए?
अरे मेरा शैतान बेटा। अच्छा आपको रोज कुछ ना कुछ चाहिए होता है।
हाँ नानू मैं खुद ही देख लेता हूँ। इधर तो कुछ भी नहीं है। वाह नानू ये गन तो बहुत मस्त है।
अरे ये नहीं ये ये खराब है। अब
नानू ये गन अच्छी है मुझे यही वाली गन चाहिए।
बोला ना ये खराब है। अच्छा अभी के लिए चॉकलेट।
वाह नानू चॉकलेट थैंक यू
और आज शाम को मैं आपको मार्केट ले जाऊँगा और एक बड़ी सी गन दिलवाऊँगा।
सच्ची में?
हम्म ठीक है चलो।
चलो नानू घर चलते फटाफट।
आरोही तेरी हिम्मत कैसे मेरे फ़ोन को हाथ लगाने की हाँ?
दी मैंने आपका सिर्फ़ चार्जर लिया था क्योंकि मेरा फ़ोन स्विच ऑफ़ हो गया था।
तुझे मैंने कितनी बार बोला है मेरी चीज़ों को हाथ मत लगाया कर लेकिन तुझे समझ नहीं आता।
मीरा क्यों हमेशा ऐसे चिड़चिड़ करके बात करती रहती है? बहन है ये तेरी।
हाँ अब आप आ गए इस आरोही की साइड लेने के लिए। सारा लाड़ प्यार सब कुछ इसके लिए ही है ना मैं हूँ कौन आपकी?
मीरा क्यों ऐसी बातें करती है? हम क्यों तुम दोनों बहनों में भेदभाव करेंगे?
सब दिखता है मुझे।
मीरा
आप रहने दीजिए दिन भर के थके हुए आए हैं। अब बैठिए मैं आपके लिए चाय बना के लाती हूँ।
नील तुम ठीक हो? अच्छा एक काम करते हैं मासी और भांजा मिलके लूडो खेलते हैं। चलो।
ये मीरा भी ना अपने बेटे को भी नहीं देखती उसी के सामने उल्टा सीधा बोलना शुरू कर देती है।
इंदु से थोड़ा वक्त दो। वो एक खराब रिश्ते से बाहर आई है इसलिए इतनी चिड़चिड़ी हो गई है।
कल उसके डाइवोर्स की कोर्ट में हियरिंग भी है।
हम्म इसलिए कल मैंने छुट्टी भी ली है। हमारी दोनों बेटियों की ज़िंदगी में कुछ ना कुछ होता ही रहता है।
दोनों बेटियाँ? आरोही के साथ क्या हुआ?
परेशान मत हो मैं देख लूँगा। तुम बस मीरा से बात करो। एक बार मीरा का डिवोर्स हो जाए और नील की कस्टडी कंफर्म हो जाए फिर हम मीरा के फ्यूचर के बारे में सोचेंगे।
अब क्या चाहिए?
मीरा, बेटा तू मेरी पहली संतान है, तू हमसे ऐसे रूठी रहेगी तो हम जीते जी मर जाएँगे।
माँ प्लीज ये इमोशनल ड्रामा बंद करो। सच तो ये है कि आप लोगों को मेरी बिल्कुल नहीं पड़ी है। मैंने कितना कहा था कि मुझे उस पंकज से शादी नहीं करनी है, लेकिन फिर भी आप लोग ने मुझे उसके पल्ले बाँध दिया।
ध्रुव, क्या कर रहा है?
आ, कुछ नहीं बस ऐसे ही बाद में बताता हूँ।
कितने बजे चलना है?
साढ़े नौ बजे तक चलते।
ठीक है।
अब तुम्हें क्या हुआ?
डर लग रहा है, मीरा का डिवोर्स केस खिंचता ही चला जा रहा है। कल भी कोई फैसला नहीं हुआ।
तुम टेंशन मत लो, फैसला हमारे मीरा के हक में आएगा।
मीरा हमारी हो के भी हमारे साथ परायों जैसा व्यवहार कर रही है। मुझे तो समझ में ही नहीं आ रहा है क्या चल रहा है उसके दिमाग में।
इतनी सुबह यहाँ आने की क्या ज़रूरत थी? कोई देख लेता तो।
मुझसे अब बर्दाश्त नहीं हो रहा। मुझे उस इंसान की शक्ल से भी नफरत हो गई है।
तुम टेंशन मत लो मीरा, मैं हूँ ना, मैं सब ठीक कर दूँगा। हम्म?
पूरी गाड़ी चेक करवा।
सर। सर देसी कट्टा।
तुम जानते हो इसको?
नहीं सर, पर काफ़ी टाइम से ये कार यहाँ रुकी थी। फिर अचानक मैंने गोली की आवाज़ सुनी और यहाँ आकर देखा तो ये मरा पड़ा था।
किसी और को भी देखा था?
नहीं
सर ये कार से एयर टिकट और डॉक्टर जयदीप सरीन के नाम से आईडी मिला है।
सर डॉक्टर सरीन सर ये तो बहुत बड़ा सर्जन है।
सर एयर टिकट के हिसाब से इनकी दिल्ली की फ़्लाइट थी साढ़े दस बजे।
साढ़े दस बजे। और अभी बज रहे हैं दस। तुमने गोली की आवाज़ कितने बजे सुनी थी?
सर, करीब आधे पौने घंटे पहले मैंने तुरंत फिर सौ नंबर पे फ़ोन कर दिया।
शानी के मर्डर हुआ है नौ से साढ़े नौ के बीच और ये रास्ता भी एयरपोर्ट की तरफ़ जाता है। तो क्या किलर को इनका रूट मालूम था?
सर ये विक्टिम का फ़ोन बज रहा है।
राजीव रिसीव करो और स्पीकर पर डालो।
सर।
हेलो पापा कहाँ हैं आप? कब से फ़ोन ट्राई कर रही हूँ आपको? क्या?
डॉक्टर जयदीप कितने बजे निकले थे घर से?
करीब नौ बजे पापा चले गए थे। थोड़ी देर बाद अचानक से मुझे कॉल किया और अजीब सी बातें करने लगे।
कैसी अजीब सी बात है।
सॉरी बेटा, मैं तुम लोगों के लिए कुछ नहीं कर पाया।
क्या? ये कैसी बातें कर रहे हैं आप पापा?
मैं हार गया बेटा। तू माँ मीरा और नील का ध्यान रखना। मैं हमेशा के लिए तुम लोगों से दूर जा रहा हूँ।
देखिए पापा आप ऐसा हेलो पापा? उसके बाद मैंने कई बार पापा को कॉल ट्राई किया और फिर आप लोगों ने मेरा कॉल आंसर किया।
तुम्हारी बातों से ऐसा लग रहा है जैसे डॉक्टर जयदीप ने खुद ही अपने ऊपर गोली चलाई।
मुझे भी समझ नहीं आ रहा कि पापा ऐसे एकदम से सुसाइड क्यों करेंगे।
क्या डॉक्टर जयदीप किसी बात को लेकर परेशान थे? देखिए कुछ भी छिपाइएगा नहीं हमसे।
जी जयदीप जी मीरा के पति के साथ उसके डिवोर्स को लेके काफ़ी परेशान थे। लेकिन वो लेकिन वो बहुत स्ट्रांग विल के इंसान थे। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि वो ऐसा स्टेप कैसे उठा सकते
अगर उन्हें सुसाइड ही करना था तो फिर उन्होंने दिल्ली जाने वाली फ़्लाइट का बोर्डिंग पास क्यों बनवाया? और अगर ये सच में सुसाइड है तो ये कोई नॉर्मल सुसाइड नहीं है। देसी कट्टे की गोली लगी है उनको। उनके पास देसी कट्टा कहाँ से आया होगा जिससे उन्होंने खुद पर ही गोली चला दी? ये ये है वो।
नानू ये गन तो बहुत मस्त है।
अरे ये नहीं, ये खराब है।
क्या ये उन्हीं का है?
नहीं सर, ये गन वो क्यों रखेंगे?
अच्छा डॉक्टर जयदीप दिल्ली क्यों जा रहे थे?
हॉस्पिटल वाले उन्हें भेज रहे थे, वहाँ किसी की सर्जरी करनी थी।
सर जयदीप सर को एक पॉलिटिशियन की सर्जरी के लिए दिल्ली जाना था। पहले जब उनकी फ़्लाइट मिस हो गई तो हमें भी अजीब लगा, लेकिन पता नहीं था उनके साथ ऐसा हो गया है।
डॉक्टर जयदीप की फैमिली का कहना है कि उन्होंने सुसाइड किया है।
क्या सुसाइड?
आपको क्या लगता है डॉक्टर जयदीप सुसाइड करेंगे?
सर लगता तो नहीं है, लेकिन पता नहीं उनकी पर्सनल लाइफ में क्या चल रहा था।
और प्रोफेशनल लाइफ में अपने काम को लेकर डॉक्टर जयदीप को किसी तरह का कोई स्ट्रेस?
नहीं सर, स्ट्रेस तो नहीं था, लेकिन एक बात है कि उनकी अब तक की सारी सर्जरी सक्सेसफुल हुई थी, लेकिन कुछ महीने पहले उनकी एक पेशेंट की डेथ हो गई थी। इस बात का उन्हें बहुत गिल्ट था।
Damn it!
डॉक्टर जयदीप परेशान मत होइए, कुछ चीज़ें हमारे हाथ में भी नहीं होती हैं।
वो मेरा पेशेंट था, मुझे पूरा यकीन था मैं उसे बचा लूँगा, लेकिन पहली बार मेरी अजम्पशन फेल हो गई।
तूने मेरे पापा को मार डाला।
मल्हार, मैंने पूरी कोशिश की थी, लेकिन
तू उनको मारना ही चाहता था ना?
सर वो लड़का बहुत वॉयलेंट हो गया था और बार बार हॉस्पिटल आता था।
तो क्या उस लड़के ने दोबारा भी अटैक किया था डॉक्टर जयदीप पर?
सर अटैक तो नहीं किया था, लेकिन वो कभी भी हॉस्पिटल आ जाता था और जयदीप सर को घूरता रहता था। अभी लास्ट टाइम वो दो दिन पहले ही आया था। सर मुझे तो यकीन है वो लड़का जयदीप सर को मार सकता है। और सर मैंने तो उनसे बोला भी था कि पुलिस कंप्लेंट कर दे, लेकिन वो उल्टा उसके साथ हमदर्दी जताने लगे कि उस लड़के ने अपने फादर को खोया है एक्सेट्रा।
माँ, मुझे समझ नहीं आ रहा कि पापा एकदम से ऐसे कैसे सुसाइड कर सकते आप मुझे सच सच बताइए कि उस दिन कोर्ट में क्या हुआ था। कहीं वो मीरा के हस्बैंड ने तो
मुझे तो समझ में ही नहीं आ रहा है कि वो ऐसा कैसे कर सकते हैं। उन्होंने मुझसे कहा था कि दिल्ली से लौटने के बाद मीना की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालेंगे, लेकिन क्या हुआ?
वो कुछ कुछ नहीं माँ।
नानी, आप मुझे बता क्यों नहीं रहे हो? नानू दिल्ली से कभी आएँगे? वैसे पुलिस वाले अंकल नानू की गन आप लोगों को क्यों दिखा रहे थे?
नानू की गन?
हाँ नानी, वो जो गन है ना, वो नानू की ही है।
सर, इस तरह के देसी कट्टे दो साल पहले विक्रम नगर पुलिस की रेड में जब्त हुए थे और इलीगल आर्म्स में डील करने वाले बहुत बड़ी गिरोह का इन्वॉल्वमेंट था इसमें। और विक्रम नगर पुलिस का अंदाजा था कि उस दौरान ऐसे हजारों कट्टे इलीगल आर्म्स के ब्लैक मार्केट में बेचे गए थे।
लेकिन इस तरह का देसी कट्टा एक रेप्यूटेड डॉक्टर क्यों रखेगा? बिलीव नहीं हो रहा है कि ये सुसाइड है।
सर, आपका अंदाजा बिल्कुल सही निकला। जयदीप की पोस्टमार्टम रिपोर्ट और गन की बैलिस्टिक रिपोर्ट में भी ऐसा कुछ सामने आया। सर, अगर ये सुसाइड होता तो पॉइंट ब्लैंक पे शूट होता, लेकिन इस रिपोर्ट के मुताबिक जयदीप को गोली दो से तीन फीट की दूरी से मारी गई।
ये तो क्लियर मर्डर है।
राइट सर। और सर, गन अगर जयदीप के हाथों में होती तो उसके हाथों से हमें गन पाउडर के ट्रेसेस तो मिलते, लेकिन रिपोर्ट में तो ऐसा कुछ भी सामने नहीं आया।
लेकिन सर, उसकी बेटी का बयान, उसने हमें बताया कि जयदीप ने खुद उसे फोन करके बताया था कि वो सुसाइड कर रहा है और जयदीप के सीडीआर में कंफर्म है कि मर्डर से पहले उसने अपनी बेटी आरोही को कॉल किया था। और सर, चाय वाले का भी स्टेटमेंट है कि क्राइम सीन के आसपास उसने जयदीप के अलावा और किसी को नहीं देखा था।
लेकिन सर, रिपोर्ट से तो साफ पता चलता है कि ये मर्डर है।
तो फिर इसको सुसाइड की शक्ल क्यों दी जा रही है? ये भी तो हो सकता है कि डॉक्टर जयदीप को गन पॉइंट पर लेकर किलर ने ये फोन कॉल करवाया हो,
सॉरी बेटा, मैं हमेशा के लिए तुम लोगों से दूर जा रहा हूँ।
ताकि ये मर्डर नहीं सुसाइड लगे। और डॉक्टर जयदीप को शूट करके जब तक चाय वाला कार के पास पहुंचा वो वहां से भाग गया हो। डॉक्टर जयदीप के कलीग का कहना है कि एक मल्हार नाम के लड़के ने डॉक्टर जयदीप को जान से मारने की धमकी दी थी। इस मल्हार से मिलते हैं। और जयदीप की फैमिली का यह भी कहना है कि वो मीरा की शादी को लेकर थोड़ा टेंशन में थे। जरा पता करो मीरा उसके हस्बैंड की जिंदगी में क्या चल रहा है।
सर। सर।
क्या हुआ? अपने उस बाप के मरने का दुख हो रहा है क्या?
उस आदमी को अपने कर्मों की सजा तो मिलनी ही थी।
अरे हाय तो आ गई मेरी जान। चला जा अंदर बात करते हैं। चला जा आजा आजा।
वाकई में डॉक्टर जयदीप ने फ़ोन करके तुम्हें ये बताया था कि वो सुसाइड कर रहे हैं?
यस सर, पापा की लाइफ में बहुत प्रॉब्लम थी।
कैसी प्रॉब्लम?
माँ पापा से बहुत प्यार करती थी, लेकिन उनका पास्ट।
कैसा पास्ट?
ये लो तुम्हारे पैसे और बख्शो मुझे, वो फोटोज डिलीट कर दो।
अरे अभी नहीं, इतनी जल्दी भी क्या है? हाँ?
ध्रुव, तुमने जितने पैसे बोले थे मैंने लाकर दिए तुम्हें।
देख पैसा है ना जेब के लिए होता है, मेरा क्या है?
ध्रुव हद में रह अपनी।
अरे सारी हदें मिटा देंगे। देख मना करेगी ना तो फोटो वायरल कर दूंगा तेरे, बोल करूँ? छोड़। ए!
नहीं प्लीज छोड़ो प्लीज।
मल्हार यहीं रहता है?
हाँ साहब, मल्हार मेरा ही बेटा है। आपको पता चल गया क्या?
पता चला मतलब?
साहब मैंने थाने में बताया था कि बुधवार से मेरा बेटा घर नहीं आया है।
कौन से थाने में?
वो जगतपुरी थाने में।
तो मल्हार बुधवार से गायब है और डॉक्टर जयदीप का मर्डर भी बुधवार को हुआ था।
अगो भाई, डॉक्टर साहब का मर्डर हो गया।
ज्यादा भोली मत बनो, सब पता है हमें। तुम्हारे बेटे मल्हार ने डॉक्टर जयदीप को मारने की कोशिश की थी।
उससे भूल हो गई थी साहब, उसकी दिमागी हालत ठीक नहीं है। डॉक्टर जयदीप ने ही उसका इलाज करवा रहे थे।
डॉक्टर जयदीप उसका इलाज क्यों करवाएंगे? वो तो मारना चाहता था ना उनको।
साहब वो अपने पिता के मौत से दुखी था और फिर बाद में हमने दोनों ने मिलके डॉक्टर साहब से माफी मांगी थी।
अरे अरे मुझे माफ कर दो डॉक्टर साहब, मुझे माफ कर दो, मुझसे गलती हो गई।
उठो।
मैंने समझाया इसे, इसने आपके साथ अच्छा नहीं किया। इसके बाद तो पता चला डॉक्टर साहब को कि मल्हार को डिप्रेशन है, लेकिन डॉक्टर साहब इतने महान थे कि उन्होंने मेरे बेटे को अपना बेटा समझ के उनका इलाज करवाया। आता तुम्हीच सांगा साहब, इतने अच्छे इंसान को मेरा बेटा कुछ कर सकता है क्या?
तो फिर भागा क्यों वो?
क्या देख रहा है? अबे क्या कर रहा है?
चीनी बहुत है नहीं
ए, पागल है क्या? पूरी चाय खराब कर दी मेरी। पैसे का तेरा बाप देगा क्या? हाँ? तेरा बाप देगा? हाँ?
बाप का नाम लेता है बाप का नाम लेता है। डॉक्टर को भी नहीं छोड़ा था डॉक्टर को भी नहीं छोड़ा था उसने मेरे बाप को मारा था। मुझे भी नहीं छोड़ा।
तो वो गन उनकी ही थी ना? देखा? अपनी गन दिखा के मेरे बेटे को किस माहौल में रख रहे थे वो?
कुछ तो शर्म कर मीरा, उनकी जान चली गई है और तूने इस तरह से।
सच कभी नहीं छुपता, एक ना एक दिन सामने आ ही जाता है। अब देखना आगे क्या क्या पता चलता है उनके बारे में।
सर मैंने कंफर्म किया, मल्हार की मां ने जगतपुरी थाने में मल्हार की मिसिंग कंप्लेंट दर्ज की थी।
ये दोनों माँ बेटे की चाल भी तो हो सकती है।
लेकिन सर ये भी कंफर्म है कि मल्हार की दिमागी हालत ठीक नहीं है और डॉक्टर जयदीप ने ही खुद मल्हार को एक मेंटल हॉस्पिटल में इलाज के लिए रिकमेंड किया था।
दिमागी हालत ठीक नहीं है तो क्या हुआ, ऐसा इंसान भी तो मर्डर कर सकता है।
लेकिन सर मर्डर देसी कट्टे से हुआ है। आपको लगता है ऐसी हालत में मल्हार देसी कट्टे का इंतजाम कर पाएगा?
पता करो ये कहाँ गया है।
Okay sir.
Sir Meera के पति पंकज का नंबर मिला है जयदीप के सीडीआर में, और मर्डर वाले दिन सुबह जयदीप ने पंकज को कॉल भी किया था।
उठा के लाओ उसको।
Okay sir.
Sir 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 sir
Sir sir मैंने कुछ नहीं किया सर।
डॉक्टर जयदीप के मर्डर से कुछ घंटों पहले तेरी फोन पर बात हुई थी उनसे, और उसके बाद मरवा दिया उनको।
सर मैंने सच में कुछ नहीं किया। हाँ ये सच है कि मेरी उनसे बात हुई थी, लेकिन फोन उन्होंने किया था और वो मुझे लालच दे रहे थे सर।
कैसा लालच?
देख पंकज, मैं तुझे दस लाख तक दे दूंगा, लेकिन फिर वो कोर्ट में नील की कस्टडी नहीं मांगेगा।
मुझे तेरे पैसे नहीं, मुझे मेरा बेटा चाहिए और उसकी कस्टडी मैं लेके रहूंगा। सर फोन पे बहुत गर्मा गर्मी हो गई थी, फिर मुझे उनके मर्डर के बारे में पता चला, लेकिन मैंने सच में कुछ नहीं किया सर।
ऐसा नहीं उगलेगा ये। दस साले को।
सर सर वो मीरा मुझे फंसाना चाह रही है सर।
ये पक्की बात है, ये उसी का किया हुआ कांड होगा, क्योंकि वो मुझे फंसाना चाहती है।
अपने बाप को मारेगी वो हाँ? अपने बाप को, बाप को मारेगी वो।
सर वो अपने बाप को बाप नहीं समझती सर, और उसकी अपने बाप से बनती भी नहीं है सर।
अच्छा।
मीरा मुझसे शादी नहीं करना चाहती थी, और शादी के बाद भी वो अपने बाप को कोसती रही हमारी शादी को लेकर, और फिर एक दिन वो मुझे छोड़ के चली गई सर। और सर वो अपने बाप के साथ भी रहना नहीं चाहती थी।
क्यों नहीं रहना चाहते थे?
सर उसका कोई लवर होगा सर, शादी से पहले भी उसका एक अफेयर था, और डिवोर्स के बाद वो दोनों साथ रहने का प्लान कर रहे हैं सर।
कौन लवर?
मुझे नहीं पता सर, लेकिन ये पक्का है कि उसकी जिंदगी में कोई दूसरा आदमी है।
प्लीज़ ध्रुव, मुझे मुझे और मजबूर मत करो।
अच्छा चल एक लास्ट टाइम आ जा मेरी जाने जिगर।
मैं मैं नहीं आ पाऊँगी।
ठीक है फिर मैं तेरे फोटो वायरल कर देता हूँ।
नहीं नहीं।
हाँ तो आ जाना मेरी मैना, उड़ के उड़ के आ जा। और आते आते पचास हजार लेके आना, थोड़ा मुझे काम है।
अरे पर मैं इतने पैसे, हेलो।
सर वो पंकज बकवास कर रहा है, खुद एक नंबर का दारूबाज है वो।
पर ये तो सच है ना कि तुम्हारी शादी तुम्हारी मर्जी के खिलाफ हुई थी।
हाँ ये सच है, कॉलेज टाइम पे मैं किसी और से प्यार करती थी और पापा ने जबरदस्ती मेरी शादी फिक्स कर दी। पर क्या उसकी वजह से मैं उन्हें मरवा दूंगी? हाँ, और वैसे भी पापा का तो सुसाइड हुआ था।
सुसाइड नहीं है ये, डॉक्टर जयदीप का मर्डर हुआ है। क्या आरोही को उस दिन डॉक्टर जयदीप ने वाकई में फोन करके सुसाइड करने की बात कही थी?
हाँ, पापा का हमारे सामने ही फोन आया था और वो ग...
एक मिनट, क्या बोल रही थी आप?
वो वो मेरा वो मेरा बेटा कह रहा था कि उसने पापा के पास गन देखी थी।
हाँ,
मीरा वो छोटा बच्चा है, कोई गलत फहमी भी तो हो सकती है ना।
आप अपने नवासे को बुलाइए प्लीज। हेलो बेटा, बैठो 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 बैठो। अच्छा बेटा एक बात बताओ, क्या उस दिन आपने सच में अपने नाना के पास गन देखी थी? ओके बेटा, कब की बात है, कब देखी थी आपने अपने नाना के पास गन?
वो जिस दिन नानू आरोही मासी के साथ आए थे ना, उस दिन।
अच्छा, डॉक्टर जयदीप आरोही के साथ कहाँ से आए थे?
वो आरोही को कोचिंग क्लास से लेकर आए थे। उस दिन वहाँ कुछ लड़कों ने उसके साथ छेड़छाड़ की थी, जिसकी वजह से जयदीप जी बहुत परेशान थे।
तो ये बात आपने हमसे पहले क्यों नहीं बताई? कौन थे वो लड़के?
ये लो तुम्हारे पैसे।
वेरी गुड है? ए, कहाँ जा रही है? चल आजा।
ध्रुव मुझे घर जाना मेरी तबीयत ठीक नहीं है।
अच्छा चल तेरा इलाज करता हूँ चल।
मैंने बोला ना कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है।
ए अकड़ किसको दिखा रही है प्यार से समझा रहा हूँ समझ में नहीं आ रहा तेरे को? हाँ? चल नाटक मत कर चल। अकड़ दिखा रही है मुझे।
ध्रुव देखो please Dhruv please Dhruv please.
Sir मैंने आरोही के कोचिंग सेंटर में बात की, पता चला कि कोचिंग के बाहर दो लड़के आरोही का पीछा करते थे और कुछ स्टूडेंट्स ने ये भी विटनेस किया कि इसी बात को लेकर आरोही के फादर ने उन लड़कों की वहां पे पिटाई भी की थी।
कल तो बच गई थी तू, आज तेरे को छोड़ूँगा नहीं मैं, तेरी अकड़ ठिकाने लगाता हूँ मैं। चल चल बैठ चल। तेरी बेटी को परेशान करता है हाँ? तेरी तो चल, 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 चल।
और सर वो दोनों लड़के आरोही के ही कॉलेज के हैं, ध्रुव और करण।
आरोही ने भी इस बात का जिक्र नहीं किया, लेकिन क्यों?
सर सर मीरा के सीडीआर में हमें मदन नाम के आदमी का नंबर मिला है। काफी फोन कॉल्स हुए हैं दोनों में।
तो क्या मीरा का इस मदन के साथ अफेयर?
सर मदन तो पचपन साल का आदमी है।
पता करो कौन है मदन, करता क्या है, मीरा के साथ इसका रिश्ता क्या है, और मल्हार की कोई अपडेट?
नहीं सर, अभी तक कुछ पता नहीं चला, लेकिन उसकी फोटो हमने हर जगह सर्कुलेट कर दी है।
जानता नहीं है, मर्डर करके आया हूँ मैं, मर्डर करके आया हूँ और तेरा भी मर्डर कर दूंगा। छोड़ दो, पूरे नारियल लेके जाओ तुम। छोड़, छोड़, छोड़।
क्या मैं इसे कैसे कर सकता हूँ? बहुत रिस्की है यार, तू समझा करना। सुन, मैं मिलके बात करता हूँ।
यार करण, तुझे पता है लाइफ का सबसे बड़ा गोल्डन पीरियड चल रहा है, पैसा भी आ रहा है और मजा भी। हाँ
जी।
करण और ध्रुव।
हाँ हाँ सर। मेरी बात सुनिए सर, हम आरू को क्यों छेड़ेंगे सर, वो तो हमारी फ्रेंड है।
अच्छा।
सर सर मैं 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 सच बोल रहा हूँ सर, आरू और मेरा अफेयर चल रहा है सर। हम दोनों बस बातें कर रहे थे कि उसके पापा को लगा कि मैं उसे छेड़ रहा हूँ, उन्हें मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी सर। आप आरोही से पूछ के कंफर्म कर सकते हैं।
क्या वाकई में तुम्हारा और ध्रुव का अफेयर चल रहा है?
अगर तूने मेरे बारे में पुलिस को कुछ भी बताया तो इतना बदनाम होगी कि चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाने का मन करेगा तेरा, समझी?
देखो डरो मत, जो भी सच है हमें सच बताओ।
हाँ सर, मेरा और ध्रुव का अफेयर है, पर पापा को ये बात नहीं पता थी, इसलिए सच में उस दिन मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी।
तो क्या वाकई में डॉक्टर जयदीप ने फोन करके तुम्हें ये बताया था कि वो सुसाइड कर रहे हैं?
यस सर, पापा की लाइफ में बहुत प्रॉब्लम थी, लेकिन इस बारे में ना माँ आपको कुछ बता रही और ना मीरा दी।
कैसी प्रॉब्लम?
सर, माँ पापा से बहुत प्यार करती थी, लेकिन उनका पास्ट।
कैसा पास्ट?
माँ उठो, माँ, माँ, उठो, माँ। माँ, माँ उठो, माँ, माँ, माँ उठो, माँ, माँ,
नानी, नानी, मासी पता नहीं क्या हो गया। नानी, नानी उठो, नानी उठो ना यार।
माँ उठो।
तो जब ये सब कुछ हुआ तुम घर पे ही थी?
हाँ सर, मैं नील को पढ़ा रही थी, पता ही नहीं चला माँ ने कैसे सुसाइड कर।
डॉक्टर जयदीप के लिए भी यही बोला गया था, लेकिन ऐसा निकला नहीं। ये सुसाइड है या मर्डर ये भी सामने आ जाएगा। पहले तुम ये बताओ कि तुम्हारा और मदन का क्या रोल है इसमें?
सर, सर आप ये क्या, क्या बोल रहे हैं?
सब पता कर लिया है हमने कि तुम्हारा और मदन का क्या रिश्ता है।
मैंने कुछ नहीं किया सर। मैं, मैं...
दो लोग मर चुके हैं, दोनों मर्डर्स पर सुसाइड का नकाब चढ़ाया जा रहा है। अच्छी तरीके से बता दे, नहीं तो उगलवाना बहुत अच्छे से जानता हूं मैं। बोल!
मीरा मेरी सगी बेटी है।
क्या?
वो इंदू और जयदीप की नहीं, मेरी और इंदू की बेटी है। और यह भी सच है कि इंदू ने मुझे धोखा देकर उस जयदीप से शादी कर ली।
तो इसी बात का बदला लिया तूने जयदीप से, और मीरा को भी इसलिए भड़का रहा था तू, है?
नहीं सर।
सात साल जेल में रहा है तू, पूरी हिस्ट्री निकाल ली मैंने तेरी। मुझसे झूठ मत बोलना।
सात साल जेल में रहा हूं सर, लेकिन मैंने कोई क्राइम नहीं किया सर। मुझ पे मेरी बीवी इंदू ने झूठा इल्जाम लगाया था।
आरोप लगाया तो तूने उसे मार दिया है?
नहीं सर, ये सच नहीं है। सच ये है कि मेरी बीवी इंदू का उस डॉक्टर जयदीप के साथ चक्कर चल रहा था और उन दोनों ने मिलकर मुझे फंसाने की कोशिश की, मेरे खिलाफ प्लान बनाया और मेरे जेल जाने के बाद उन दोनों ने शादी कर ली।
तो ये वजह कम नहीं थी जयदीप और इंदू से बदला लेने की तेरी।
सर मुझे कोई बदला बदला नहीं लेना था, मुझे सिर्फ अपनी बेटी चाहिए थी।
जब मैं जेल से बाहर आया ना तो मुझे तो ये भी नहीं पता था कि वो लोग सतारा है या कहीं और है। बहुत साल ढूंढा सर, फिर अभी डेढ़ साल पहले ही मुझे पता चला कि मेरी बेटी मीरा कहाँ है, और तब जाके मैं उससे मिला। मीरा,
जी?
पहचाना मुझे? मैं तुम्हारा पापा। मेरा खून है ना साहब, इसलिए उसे पता है कि उन दोनों ने मेरे साथ कितना गलत किया। मेरा छोड़िए साहब, उन्होंने मेरी बेटी मीरा के साथ भी बहुत गलत किया है।
सर, आप मुझे बचपन से झूठ बोलते आई है कि वो आदमी मेरा बाप है, लेकिन उस इंसान ने मेरे साथ जिस तरह से बर्ताव किया ना।
कैसा बर्ताव? तुम्हारी मर्जी के खिलाफ तुम्हारी शादी करवा दी यही ना, या और भी कुछ है?
सर और भी बहुत कुछ है, लेकिन मैं उस बारे में बात नहीं करना चाहती।
तुम और मदन डॉक्टर जयदीप और इंदु के मर्डर के प्राइम सस्पेक्ट हो।
सर लेकिन हमने कुछ नहीं किया उनके साथ, वो लोग अपनी मौत मरे। अगर आपको लगता है तो आप सबूत ढूंढ सकते हैं, पर आपको हमारे खिलाफ कुछ नहीं मिलेगा।
ये दोनों बाप बेटी बहुत शातिर हैं, इतनी आसानी से मुंह नहीं खोलेंगे।
सर, सर ये इंदु की पोस्टमार्टम रिपोर्ट। सर डॉक्टर्स को इसमें कोई फाउल प्ले नजर नहीं आ रहा और रिपोर्ट कंफर्म कर रही है कि उसने सुसाइड ही किया था।
लेकिन डॉक्टर जयदीप का तो मर्डर हुआ था।
लेकिन सर जिस देसी कट्टे से मर्डर हुआ था वो मीरा के बेटे के मुताबिक डॉक्टर जयदीप के ही पास था।
यही बात तो समझ में नहीं आ रही है कि इतना बड़ा डॉक्टर देसी कट्टा क्यों रखेगा।
सर डॉक्टर जयदीप के बारे में एक और बात मालूम चली है। तीन महीने पहले उन्होंने गन के लाइसेंस के लिए अप्लाई किया था। उनका नाम वेटिंग लिस्ट में था, लेकिन उनको गन इशू नहीं हुई थी।
तो ये भी तो हो सकता है कि डॉक्टर जयदीप को लाइसेंसी गन नहीं मिली तो उन्होंने देसी कट्टा खरीद लिया कहीं से।
लेकिन सवाल यह भी तो है कि जयदीप गन रखना क्यों चाहता था? क्या उसको किससे खतरा था? और अगर खतरा था तो किससे, मदन या फिर कोई और?
सर मल्हार का पता चल गया है, उसे नायगांव पुलिस ने अरेस्ट किया है।
क्यों अरेस्ट किया है?
सर वो नारियल पानी वाले के साथ उसी का कोयता लेके उस पर अटैक कर रहा था, तो वहाँ पे मौजूद लोगों ने उसे पकड़ लिया।
इस वक्त कहाँ है वो?
मल्हार को सीवियर मेंटल डिसऑर्डर है, आई मीन स्प्लिट पर्सनालिटी। मैंने उसकी मेडिकेशन की है एंड आई होप वो आपके सवालों का जवाब दे सके। आइए।
डॉक्टर मर गया है ना? डॉक्टर मर गया? बोलो ना, डॉक्टर मर गया? डॉक्टर, डॉक्टर मर गया?
हाँ।
डॉक्टर मर गया?
जस्ट रिलैक्स, इंस्पेक्टर साहब तुमसे बात करने आए। बैठो।
तुम डॉक्टर जयदीप की बात कर रहे हो ना?
हाँ, doctor Jaideep, good man, good doctor.
और तुम तो डॉक्टर जयदीप को मारना चाहते थे। इतने दिन से कहाँ गायब थे तुम? लास्ट टू लास्ट वेडनेसडे को मिले थे ना डॉक्टर जयदीप से, जब वो दिल्ली जाने के लिए एयरपोर्ट जा रहे थे?
हाँ मिले थे हम।
उसी दिन डॉक्टर जयदीप का मर्डर हुआ है।
किस लिए मिले थे?
माफ़ी मांगने के लिए।
किस बात की माफ़ी?
वो दिल्ली जाने से एक दिन पहले भी हम मिले थे। वो ना मुझे अपने परिवार के बारे में बता रहे थे।
ये देखो मेरे बच्चे हैं।
मुझे गुस्सा आ गया। बहुत प्यार करते हो अपनी बेटियों से।
हम्म।
सबसे ज़्यादा प्यार किसको करते हो?
दोनों को।
एक को चुनना पड़ेगा।
चुनना पड़ेगा? लेकिन क्यों?
एक को चुनना पड़ेगा ना मारने के लिए।
क्या बकवास कर रहे हो? चलो घर जाओ।
एक को चुन डॉक्टर, और उसको तू मारेगा। एक को चुन, एक को चुन, एक को चुन।
मल्हार निकल।
मैंने फिर से उन पे हाथ उठा दिया था। इसी बात की माफ़ी मांगने गया था डॉक्टर से।
बुधवार को जिस दिन वो एयरपोर्ट जा रहे थे।
हाँ, उसी दिन। मुझसे बार बार गलती हो जाती है, मुझे माफ़ कर दो डॉक्टर साहब।
अच्छा कोई बात नहीं, अब तुम जाओ, मेरी फ्लाइट का टाइम हो रहा है। मैं दिल्ली से वापस आकर तुमसे मिलूंगा।
एमजी रोड पे चाय की टपरी के पास ना?
हाँ, चाय की टपरी के पास।
वहीं पर हमें लाश मिली है डॉक्टर जयदीप की, उन्हीं की कार में। अब हम ये कैसे बिलीव कर लें कि तुमने नहीं मारा है डॉक्टर जयदीप को?
नहीं, मैंने नहीं मारा है, मैं तो चला गया था वहां से। मैंने नहीं मारा है, सच्ची मैंने नहीं मारा है।
अच्छा, डॉक्टर जयदीप के पास कोई गन थी?
गन?
हाँ।
कौन सी गन?
सर मल्हार की बातें सुनकर मुझे लग नहीं रहा है कि हमें उसकी बातों पर यकीन करना चाहिए।
लेकिन मल्हार के साथ ज्यादा सख्ती भी तो नहीं कर सकते, पेशेंट है वो।
राइट सर। और सर अगर वाकई मल्हार ने ही मर्डर किया है तो फिर ये साबित कैसे होगा?
सर, सर हमने सारे सस्पेक्ट सीडीआर फिर से चेक किए, उनमें से ये नंबर क्राइम सीन पर एक्टिव था।
ए, ए, क्या, क्या कर रहा है तू? छोड़, छोड़। क्या हुआ सर? सब
गाड़ी में।
तुम उस दिन अपने दूसरे नंबर से इस करण के नंबर पर फ़ोन कर रही थी और इसका वो नंबर ठीक उसी जगह पर एक्टिव था जहाँ पर डॉक्टर जयदीप का मर्डर हुआ है। अब ये बोलो, क्या प्लानिंग की थी तुम दोनों ने? बोलो!
सर, ध्रुव तो आरोही का एक्स बॉयफ्रेंड था। इनके ब्रेकअप के बाद मैंने सोचा कि मैं आरोही को प्रपोज कर देता हूँ। आरोही, बिलीव मी, मैं ध्रुव जैसा नहीं हूँ। I I really like you, in fact I I love you.
क्या कर सकते हो मेरे लिए?
मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ।
पापा को मार सकते हो मेरे?
आरोही के खातिर मैं रेडी हो गया इसके पापा को मारने के लिए।
सर, उस दिन मुझे पता चल गया था कि पापा अपनी कार में गन रखते हैं, तो उनके एयरपोर्ट जाने से एक दिन पहले मैंने वो गन चुरा ली और चुराने के बाद मैंने वो करण को दे दी।
सर, जब वो एयरपोर्ट के लिए निकले तो बाइक पे मैं उनका पीछा कर रहा था। सोचा मौका मिलते ही मार दूँगा, लेकिन जैसे ही वो वहाँ से गया मैंने देर नहीं की।
तुम?
फोन दे, मैं कहता हूँ फोन दे। हेलो, तेरा काम हो गया, खत्म तेरा बाप। सुन।
तो वो सुसाइड वाली बात तुम्हारी कहानी थी, और ध्रुव को क्यों मारना चाहता था तू?
सर, मैंने इससे कहा था, ध्रुव ने मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी थी। मेरे न्यूड फोटोज भेज के मुझे ब्लैकमेल कर रहा था। तंग आ गई थी मैं उससे, और आप लोगों को भी उसकी बातें बता नहीं सकती थी, इसलिए मैंने करण को बोला कि जैसे मेरे बाप को मार दिया वैसे ही ध्रुव को भी मार दे।
और तुम्हारी माँ इंदु?
सर, उनको हमने नहीं मारा, लेकिन जिस दिन मैं करण से ध्रुव को मारने की प्लानिंग कर रही थी उस दिन उन्होंने हमारी बातें सुन ली। नहीं बर्दाश्त हो रहा मुझसे करण, जैसे पापा को मारा था ना वैसे ध्रुव को भी मार दो।
क्या मिला तुम्हें अपने फादर को मार के? क्यों किया ऐसा?
सर, इसकी जड़ भी ना वो मीरा दी थी। पापा उन्हें अपना प्यार साबित करने के लिए उन्हें सब कुछ देने के लिए तैयार थे, यहाँ तक कि प्रॉपर्टी में आधा हिस्सा दे दिया था उन्होंने उनको। लेकिन उनकी सगी तो मैं थी ना, मुझे हर बात में रोकते थे।
इतनी छोटी सी बात के लिए इतनी गहरी नफरत पाल रखी थी तुमने। सिर्फ़ 20 साल की उम्र में तुम्हें प्रॉपर्टी की फ़िक्र है। अपना करियर बना सकती थी, प्रॉपर्टी खड़ी कर सकती थी। अब पूरी ज़िंदगी जेल में रहकर प्रॉपर्टी में हिस्सा मांगना। हमारे समाज में माता पिता का स्थान हमेशा सबसे बड़ा होता है, लेकिन डॉक्टर जयदीप और इंदु के परिवार में उनके बच्चे ही उनके सबसे बड़े दुश्मन साबित हुए। उनकी बड़ी बेटी मीरा ने हमेशा उनका भरोसा तोड़ा और छोटी बेटी आरोही ने तो उनकी जान तक ले ली। हमारी संस्कृति, हमारा पारिवारिक ढांचा हमेशा यही दरकार करता है कि भले ही हाथ की पाँचों उंगली बराबर ना हो, लेकिन एक बंद मुट्ठी की ताकत इन्हीं पाँचों उंगलियों से होती है। इसलिए परिवार को जोड़े रखने के लिए अगर कभी आपको समझौते करने पड़े तो बेहिचक कर लेने चाहिए, क्योंकि हमारा ये पॉजिटिव एटीट्यूड ही हमारे आपसी प्यार को बनाए रख सकता है। वरना निगेटिव अप्रोच का अंजाम तो हमेशा बुरा ही होता है। जय हिंद। आज का ये एपिसोड क्राइम पेट्रोल के पंद्रह एपिसोड्स की स्पेशल सीरीज़ में से एक है। यह सीरीज़ कुछ ऐसे चुनिंदा गुनाहों की कड़ी है जो देश भर में घटित कई शॉकिंग क्राइम स्टोरीज को कवर करेगी। और आज का यह केस एक परिवार की बेहद ही दर्दनाक कहानी है।
ये देखो, ये मेरे बच्चे हैं,
अच्छा, सबसे ज्यादा प्यार किसको करते हो?
दोनों को।
नहीं, एक को चुनना पड़ेगा ना।
अपने लिए भगवान है। ये तो मेरा फ़र्ज़ है। You take care.
Doctor Jaideep, आपके टेबल पे मेंटल पेशेंट की रिपोर्ट।
हम्म।
वाकई में डॉक्टर जयदीप ने फोन करके तुम्हें ये बताया था कि वो सुसाइड कर रहे हैं?
यस सर, पापा की लाइफ में बहुत प्रॉब्लम थी।
कैसी प्रॉब्लम?
माँ पापा से बहुत प्यार करती थी, लेकिन उनका पास्ट।
कैसा पास्ट?
डॉक्टर साहब, मेरी माँ कैसी है?
Operation was successful, she is out of danger.
Thank you doctor साहब।
बाय।
नील कैसे है?
ठीक हूँ मासी, आप कैसे हो?
अच्छी हूँ।
नानू आज आप मेरे लिए क्या लाए?
अरे मैं
तुझे मैंने कितनी बार बोला है मेरी चीजों को हाथ मत लगाया कर, लेकिन तुझे समझ नहीं आता।
मीरा क्यों हमेशा ऐसे चिड़चिड़ करके बात करती रहती है? बहन है ये तेरी।
हाँ अब आप आ गई इस आरोही की साइड लेने के लिए।
वो ना मुझे अपने परिवार के बारे में बता रहे थे।
ये देखो।
सोचा मौका मिलते ही मार दूंगा।